और इसी की शुरुआत के साथ अब धनंजय गिरी जी आपसे सवालों की शुरुआत कर रही हूं, क्योंकि अब तो विधानसभा चुनाव महाराष्ट्र और हरियाणा की अगर हम बात करें तो बहुत ज्यादा समय नहीं है। चिंतन मंथन आपके यहाँ चल तो रहा है, लेकिन बड़ा भाई कौन बनेगा? और बात तो बिहार भी है, हालांकि बिहार में भी वक्त है, अगले साल चुनाव है, लेकिन फिलहाल अगर मैं महाराष्ट्र की बात कर लूं तो क्या यहाँ छोटे भाई की भूमिका में आने के लिए आप तैयार रहेंगे? क्योंकि लोकसभा चुनाव के नतीजे तो यही दर्शा रहे हैं।
पूजा जी, भाजपा आस में और कयास में नहीं, जनविश्वास की राजनीति करती है, जनाकांक्षाओं की राजनीति करती है और उसको मूर्तिमान करने का लगातार प्रयास करती है। चुनाव कोई मौसमी मूवमेंट नहीं है, पॉलिटिक्स हमारा पार्ट टाइम जॉब नहीं है। हम जोड़ तोड़ की नहीं बल्कि जी जान से लगने की राजनीति करते हैं। हम अपने सहयोगियों के साथ जी जान से लगते हैं और हमारे सहयोगी भी जी जान से लगते हैं। चुनाव में जोर लगाना, गंभीरता से लेना लोकतंत्र का सम्मान है। हम लोकतंत्र के प्रति गंभीर हैं। चुनाव छोटा है या बड़ा, भारतीय जनता पार्टी का हर एक कार्यकर्ता जी जान से लगता है, जी तोड़ से लगता है। विपक्षी बहेलियों से जनता सावधान हो चुकी है। काट
मुझे लग रहा है
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल, बोलो जुबां केसरी।
धनंजय गिरी जी, आप शब्दों की जुगलबंदी में ना कुछ चीजें भूल जाते हैं, जोड़ तोड़ आप नहीं करते हैं।
हाड़ी बार बार नहीं चढ़ती है।
कैसे नहीं करते? महाराष्ट्र में तो सबसे ज्यादा हुई।
हम जी जान की राजनीति करते हैं, जी जान से लगते हैं, अपने सहयोगियों के साथ जी जान से लगते हैं। और जी जान से लगने का ही नतीजा है कि हम उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार कोई सरकार तीसरी बार तीसरा बार उछली है। और उसके अतिरिक्त आप अगर आए तो कर्नाटक की जनता अभी करा रही है congress के शासन से, जो अभी तीन रुपया और तीन रुपया बीस पैसा बढ़ा है, वो लोग खटाखट बाबा को खोज रहे हैं। और कर्नाटक से महाराष्ट्र की कोई दूरी नहीं है। और इस देश की जनता जान चुकी है कि congress को कह रही है कि क्या हुआ तेरा वादा, झूठा है तेरा वादा। और दूसरा तरफ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, narendra modi के नेतृत्व में वैश्विक स्तर पर आर्थिक दृष्टि से और जो दुनिया में जिस तरह से हमारे नेतृत्व को सम्मान और मान मिल रहा है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में निरंतर देश नई ऊंचाइयां छू रहा है, फ्रेजाइल फाइव इकोनॉमी आज टॉप फाइव इकोनॉमी पर पहुंच चुकी है। जिस तरह से और जिस तरह से सरकार ने जैसा ही ओथ लिया, तुरंत पहले किसान सम्मान निधि रिलीज हुई, तीन करोड़ नए घर बनाने की बात की गई और कर्नाटक में congress ने तीन रुपया बढ़ा दिया।
हम्म
तो शासन का अंतर इस देश की जनता को तुरंत नजर आया, चुनाव के तुरंत बाद नजर आया कि कौन जन आकांक्षाओं को पूरा कर सकता है और कौन जनता के, के उपेक्षा की अपेक्षा कर उपेक्षा करता है और उन पर चोट करता है। इसलिए महाराष्ट्र को हो, बिहार, बिहार हो, बिहार में भी चुनाव में समय, महाराष्ट्र, झारखंड और हरियाणा में जहां चुनाव होने जा रहे हैं, इन लोकसभा चुनाव के चार, चार, सात सात चार विधानसभाओं में भी चुनाव हुए।
जिसमें हम उड़ीसा में पहली बार कमल खिला और कितना जबरदस्त खिला ये आपको दिख रहा है। अरुणाचल में हम आए, हमने आंध्रा में, साउथ में हमने एंट्री की है।
हम्म।
और आप देखिए जहां 20 साल से जिस मध्य प्रदेश में हमारी सरकार है, 30 साल से राजस्थान हमारी सरकार है गुजरात में, वहां हम सारी सीटें ले रहे हैं। और जहां 20 महीना से congress की सरकार नहीं आई है कर्नाटक में और राजस्थान में, वहां वो सीटें नहीं ले पा रहे।
फिर भी बहुमत तक नहीं पहुंच पाए ना, BJP नहीं हासिल कर पाई। 272 303 का आंकड़ा पाने वाली पार्टी 240 पे सिमट गई।
पूजा जी, congress एक सौ
विधानसभा चुनाव में आपको सफलता जरूर मिली, महाराष्ट्र में आप पिछड़ गए, यूपी में आप पिछड़ गए, बिहार में जेडीयू के सहारे आ गए।
पूजा पूजा जी, मैं उन तमाम पत्र पूजा जी, हम तमाम उन पत्रकार मित्रों का धन्यवाद करते हैं और उन विपक्ष का भी धन्यवाद करते हैं जिन्होंने हमारे मूल्य और मानक अत्यंत ऊपर सेट किए। तो जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी उन मानकों तक पहुंच सकती है।
हम्म।
congress 145 को भी बहुमत समझती है और 206 को भी बहुमत समझती है, लेकिन आप हमारे एब्सोल्यूट मेजोरिटी को भी कम समझते हैं। मैं इसके लिए आपको धन्यवाद देता हूं, क्योंकि आप हमारे लिए मानक को बहुत ऊंचा रखते हैं। हम इसके लिए आपके आभार व्यक्त करते हैं और जनता का धन्यवाद देते हैं कि तीसरी बार
अब मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए। अब अब मेरे सवाल पे आ जाइए ना कि भाई महाराष्ट्र में बड़े भाई की भूमिका में कौन रहेगा महायुति में?
ये आपको लगता है कि हमारे इंडी का नेता कौन है, आप हमको बता दीजिए। तो इस इंडी गठबंधन का नेता कौन, आप पूछिएगा तो पूरा इंडी मौन, और अगर आप NDA में पूछिएगा तो सब कोई कहेंगे narendra modi, narendra modi, narendra modi. तो यहां तो नेतृत्व तय है, वहां आज तक नेता तय नहीं हो पाया। दिल्ली के दगाबाज ने दिल्ली चुनाव होते ही दिन किनारा कर लिया।
आप एक चेहरे पर फोकस रहे, उस पर तो सवाल आरएसएस ने ही उठा दिए।
तो यहां देखिए, संघ हमारा मातृ संगठन है, वो सबको बताता है कि सही क्या है, गलत क्या, क्या करना है, नहीं करना है, उनकी अपनी अलग पॉलिसीज है, उस पर वो बात करते हैं। और संघ की अगर आप बात करें तो संघ वैसी कोई राजनीतिक दल तो है नहीं।
हम्म।
संघ कैसा तो संघ जैसा, सागर कैसा तो सागर जैसा, आकाश कैसा आकाश जैसा।
लेकिन संघ, संघ का सवाल उठाना ये तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है ना धनंजय जी।
संघ को समझने के लिए संघ की शाखा में आना पड़ेगा, तब तभी आप संघ को समझ पाएंगे, संघ की बातों को समझ पाएंगे। संघ राष्ट्र निर्माण का कार्य करता है और राष्ट्र हित में सुझाव देता है, ये संघ का कार्य है। संघ को समझने के लिए संघ की शाखा में आना पड़ेगा पूजा जी, तब संघ की आप को समझ पाएंगे।
चलिए किशोर तिवारी जी कुछ कहना चाह रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं, मुझे लग रहा है कुछ इंटरेस्टिंग उनके दिमाग में आया होगा। किशोर जी।